एक मुसल्मान जिसने भारत की अस्मिता, अखंडता और सुरक्षा के लिए पांच टन सोना दान कर दिया। 1962 में भारत चीन युद्ध के समय, हैदराबाद के नवाब मीर उस्मान अली ने भारत सरकार को पांच टन सोना दान किया, जो किसी भी व्यक्ति के द्वारा दिया गया, अब तक का सबसे बड़ा दान माना जाता है। हैदराबाद में जनमे मीर उस्मान अली दुनिया के सबसे अमीर इनसान थे। उनकी अमीरी का अंदाजा इसी बाद से लगाया जा सकता है कि उनका अपना खुद का बैंक था। 1944 में उन्होंने ही स्टेट बैंक आफ हैदराबाद की स्थापना की थी, जो बाद में भारती स्टेट बैंक में बदल गया। वो 438 करोड रुपे की कीमत वाले हीरे को पेपर वेट की तरह इस्तेमाल करते थे। बनारस हिंदू युनिवरसिटी को बनाने के लिए उन्होंने 10 लाख रुपे दान किये और अंबेडकर को मदद के तौर पर 54 एकड जमीन तोहफे में दी। आज वो दो कौडी के भक्त भी मुसल्मानों पर सवाल उठाते हैं जिनके बाप दादा कभी अंग्रेजों की मुखबरी किया करते थे। वैसे आप भी इस वीडियो को शेयर कर अंध भक्तों के पिछवाडे में आग लगाने का काम कर सकते हैं।